उन्नीस सौ चौरासी के बाद शायद ये फिर से एक ऐसा हालात आ गया है दिल्ली के सामने कि हम फिर से बहुत ही असहाय महसूस कर रहे हैं। ढेर सारी नाउम्मीदगी है, ढेर सारे जो चिराग हैं वो बुझ गए हैं। बयालीस से अधिक लोगों की मरने की खबर है और अभी भी अस्पतालों में लोग ज़िंदगी और मौत के बीच जूझ रहे हैं। मैं shobha akshar आप सबको लेकर आई हूँ यहाँ पर musatafabad में, जहाँ पर गांव में राहत कैंप लगाए गए हैं, जिसमें कई तरह के राहत कैंप हैं। इसमें लीगल एड्स भी हैं, सामुदायिक केंद्र भी हैं और कई एन जी ओज़ भी हैं। फिलहाल मेरे साथ एहतेशाम हाशमी सर हैं और उनकी टीम है। सबसे पहले आपसे जानना चाहते हैं किस तरह के केसेस अभी तक आपके सामने आए हैं?
जी, जो ज़्यादातर केसेस आ रहे हैं वो हमारे पास आ रहे हैं कि दंगाइयों ने पहले घर में एंटर किया है, घर वालों को लूटा है, उनके और जो महिलाएं थीं, औरतें थीं, उनकी ज्वेलरी लूटी है, उनको सेक्सुअली मॉलेस्ट किया है, उसके बाद फिर घरों में आग लगाई गई है जब वो भाग गए हैं। और कई लोगों को जिनको मौका मिल गया था कि पता पड़ गया था कि भीड़ हमारे घर की तरफ आ रही है, तो वो पहले घर छोड़ के भाग चुके थे। तो खाली घरों को भी लूटा गया है, उसमें आग लगाई गई है। और ज़्यादातर केसेस आगजनी के, छेड़छाड़ के और बदतमीज़ी जो हुई है और जो कान से, नाक से, आँख से जो उनकी ज्वेलरी थी वो छीन के निकाली है और उनको गालियाँ बकी हैं, अब्यूज़ किया है, मारा पीटा है। कई लोगों के तो हाथ पैर भी टूटे हैं और धारदार हथियार से कई लोगों को मारा है। तो वो सब उस तरह के केसेस हमारे पास ज़्यादा आ रहे हैं।
आ, कई लोगों ने आपको अपनी आप बीती भी सुनाई होगी केस, आ, लिखने के दौरान, किन लोगों का नाम सामने आ रहा है?
देखिए, आप भी अब देख रहे हैं काफ़ी सारे कंप्लेन फाइल करने के लिए यहाँ पे लोग आए हुए हैं, लेकिन वो कौन लोग इन्वॉल्व थे वो नाम बताने से बहुत डरे हुए हैं। मुझे लगता है कि सरकार को उनकी काउंसलिंग कराने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जब तक सच सामने नहीं आएगा तब तक रिलीफ मिलना भी बहुत मुश्किल है। और मैं यहाँ पे दिल्ली सरकार से भी ये कहना चाहता हूँ कि जो भी एफर्ट्स कर रही हैं उसके लिए उनका शुक्रिया, लेकिन वो एफर्ट्स बिल्कुल भी काफ़ी नहीं हैं। उनको और मेहनत से और अच्छे से काम करना होगा। जो दिल-, Delhi legal aid service committee के लॉयर्स हैं उनको भी यहाँ पे एक्टिवली पार्टिसिपेट करना होगा, अलॉन्ग विथ पुलिस ऑफिसर्स की भी टीम को भी यहाँ पे आना पड़ेगा, क्योंकि जो लोग हैं उनकी कंप्लेंट इतने सारे हैं कि उनकी कंप्लेंट जल्दीबाजी में बनाना भी एक सही चीज़ नहीं है मेरे हिसाब से। तो we need some more lawyers on the ground.
So, it's okay, ये बात की, अ, प्रक्रिया आप लोग कर रहे हैं, इतना सब कुछ हो गया चौबीस तारीख से पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, जो लोग आपके पास आ रहे हैं आप उनसे सवाल नहीं पूछ रहे कि आपने पुलिस को कांटेक्ट करने की कोशिश नहीं की, आप थाने नहीं गए, आपने उनको एफ आई आर लॉन्च नहीं कराया, ये सारे सवाल के क्या जवाब मिला?
देखिए, जितने भी लोग थे सबके घरों से करीब एक एक घर से दस दस बीस बीस कॉल हंड्रेड नंबर पे की गई थी, लेकिन पुलिस आई नहीं उनकी हेल्प के लिए। यहाँ पे और भी लोग खड़े हैं, ये सब आपको गवाही देने के लिए तैयार हैं कि पुलिस ने इनकी हेल्प नहीं करी। और जब ये खुद अपनी कंप्लेंट लेके जाते हैं तो इन्हें भगा दिया जाता है। और अगर ये नाम लिख के देते हैं कि ये बंदा मेरे घर आया था और इसने ही हमारे घर में आग लगाई है और औरतों के साथ बदतमीज़ी करी है, तो उनसे बोला जाता है आप नाम मत लिखिए, आप सिर्फ ये लिखिए कि दंगाइयों ने ऐसा किया है। हम नाम अगर आप लिखेंगे तो कंप्लेंट लेने से वो लोग मना करते हैं।
ऐसा पुलिस कह रही है?
जी हाँ, ऐसा पुलिस कह रही है।
ये देखिए आपके सामने ही है।
ये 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 जो अभी फ़िलहाल हम साक्ष्य देख रहे हैं कि यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वो स्पष्ट तौर पे कह रहे हैं और हाशमी सर भी यही कह रहे हैं कि उन्होंने जिन नाम सहित जिन लोगों के खिलाफ एफआईआर लॉन्च कराने की कोशिश की तो उनको फोर्स किया जा रहा है कि वो उनके नाम ना लिखकर सिर्फ दंगाई लिखें। सर, ऐसी स्थिति में आपका अगला एक्शन क्या होगा?
ये हमारा नेक्स्ट स्टेप तो यही है कि हम गवर्नमेंट के पास अप्रोच करेंगे या फिर हम सुप्रीम कोर्ट अप्रोच करेंगे कि काउंसलिंग सेंटर भी इस्टेब्लिश की जाए, क्योंकि लोग बहुत डरे हुए हैं और जब तक उनके मन में डर व्याप्त रहेगा तब तक वो कंप्लेंट में किसी का भी नाम नहीं लिखवा पाएंगे। तो इस हालत में हमारी जो लॉयर्स की टीम है ये भी बहुत ज़्यादा काम नहीं कर पाएगी। तो मेरा यही आपके चैनल के माध्यम से सरकार को और सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कहना है कि काउंसलिंग सेंटर इस्टेब्लिश किए जाएँ यहाँ पे लार्ज नंबर में, और जो डॉक्टर्स हैं जो कि काउंसलिंग करते हैं या काउंसलिंग एक्सपर्ट हैं उनको यहाँ पे भेजा जाए कि वो लोगों को समझाएं कि कंप्लेंट लॉन्च करना आपका संवैधानिक राइट है और इसमें आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है। सरकार के यहाँ के लोगों के दिलों में सरकार का विश्वास तो बहुत कम हुआ है, तो सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि वो अपना विश्वास फिर से एक बार यहाँ पे लोगों को बनाए। और होली का जो त्यौहार हम लोग सेलिब्रेट करने जा रहे हैं, होली के त्यौहार पे गवर्नमेंट को अपने यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव काउंसलर भेजने चाहिए अलॉन्ग विथ लीगल टीम कि वो इन लोगों को समझाएं, इन लोगों की काउंसलिंग करें, इनके मन में जो डर है उसको हटाने का प्रयास करें।
high court ने ऑर्डर कर दिया है बिल्कुल अरविंद केजरीवाल को भी, मनीष सिसोदिया सर को भी कहा कि आप जो कैम्प लगे हुए हैं वहाँ पर भी मॉनिटरिंग करिए और जो भी वायलेंस अफेक्टेड एरियाज़ हैं वहाँ पर भी जाइए, लेकिन कुछ जैसा लग रहा है कि कुछ ढील जो है बरत रही है सरकार।
देखिए, सरकार जो कर रही है वो समुद्र में एक दूध की बूंद के समान है कि एफर्ट्स वो क्या है, लेकिन एफर्ट्स की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है। और आप समुद्र में अगर एक चम्मच शक्कर घोल देंगे उससे समुद्र का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये इतने लोगों का अथाह समुद्र है जो कि परेशान है, तो इस अथाह समुद्र को संभालने के लिए हमें एक बड़ा ग्रुप की ज़रूरत है जो कि लीगल फ्रंट पे, मेडिकल फ्रंट पे इनके रिहेबिलिटेशन में काम करे। कई लोग अपने घरों को छोड़ के दूसरी जगह रह रहे हैं, तो उनको वापस उनके घरों तक पहुंचाना भी सरकार की एक बड़ी जिम्मेदारी है।
यहाँ पर कई लोग ऐसे होंगे, मैंने देखा कि वो वापस नहीं जाना चाह रहे हैं, तो अब क्या लगता है कि विश्वास पूरी तरह से पुलिस जो कानून व्यवस्था उससे उठ गया है और अब क्या सरकार फिर से विश्वास स्थापित कर पाएगी, ऐसा लग रहा है आपको? क्योंकि ये तो बहुत डरे हुए हैं।
देखिए देखिए सरकार की जिम्मेदारी है, चुनी हुई सरकार है, केंद्र सरकार हो या दिल्ली की प्रदेश सरकार हो, उनका ये दायित्व है, उनकी ये मॉरल सोशल पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, बनती है कि यहाँ के जो लोग डरे सहमे हुए हैं उनका विश्वास सरकार को दोबारा हासिल करना है और उनका जो उजड़ा हुआ चमन है उसको फिर से बचाने का प्रयास हम सबको मिलकर करना है। इसमें सरकार का बहुत अहम रोल मैं चाहता हूँ कि उनका होना चाहिए, जो कि अभी तक नहीं हो पा रहा है। और आप देख रहे हैं कि इतने सारे लोग यहाँ पे डरे सहमे हुए खड़े हैं, तो सरकार की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि भारत का संविधान आर्टिकल 21 ये कहता है कि right to live with dignity, हमें सम्मान से जीने का भी अधिकार है। तो सम्मान से जीने का अधिकार जो इन लोगों का छीना गया है उसको वापस करने का दायित्व तो अब केंद्र सरकार, राज्य सरकार और हम सबका बनता है।
ये हमारे साथ एहतेशाम हाशमी सर, जिन्होंने साफ तौर पे कहा सरकार की ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी है और सोशल भी कि इनके जो जुड़े हुए चमन हैं उनको फिर से उनके घराने तक पहुंचाया जाए और उनका विश्वास जीता जाए। देखते रहिए the Sunday post.